वह देखो, गेंद पेड़ के पीछे पड़ी है।
अनन्या, तेज दौड़कर गेंद लाओ।
अनन्या, गेंद इधर फेंकना। नहीं, गेंद खुशी की तरफ़ फेंको।
अरे, उधर देखो, कितने सुंदर हिरन है। सब बच्चे खेल में मस्त हैं और हिरन देखकर तो उनकी खुशी और बढ़ गई। इन सबने जो वाक्य बोले उनमें कुछ शब्द आए हैं। के पीछे, तेज, इधर, की तरफ़, उधर। इन सभी शब्दों को किसी भी लिंग, वचन, कारक के साथ प्रयोग करो। इनका रूप नहीं बदलेगा। ये अव्यय शब्द हैं। जिन शब्दों के रूप में किसी भी स्थिति में परिवर्तन नहीं होता, उन्हें अव्यय या अविकारी शब्द कहते हैं। अव्यय के भेद। अव्यय या अविकारी शब्द पाँच प्रकार के होते हैं। पहला, क्रिया विशेषण। दूसरा, संबंध बोधक। तीसरा, समुच्चय बोधक। चौथा, विस्मयादि बोधक। पांचवा, निपात। क्रिया विशेषण। दादी जी, गरिमा बहुत रो रही है। क्या हुआ? वह तेज भागकर ऊपर चढ़ रही थी, गिर पड़ी। ओह, बहुत बुरा हुआ। वह कहाँ है? अब मम्मी उसे भीतर ले गई है। चलो उसके पास चलते हैं। बच्चों, आप भी ध्यान से काम करना, कहीं गरिमा की तरह चोट मत लगा लेना। अब आप देखिए, बहुत, तेज, भीतर, ऊपर शब्द क्रिया की विशेषता बता रहे हैं। ये क्रिया विशेषण शब्द हैं। जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं, उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण के भेद। क्रिया विशेषण के चार भेद हैं। पहला, कालवाचक क्रिया विशेषण। दूसरा, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। तीसरा, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। चौथा, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। कालवाचक क्रिया विशेषण। क्रिया के होने या करने के समय की सूचना देने वाले क्रिया विशेषण कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे, खबर सुनते ही वे तुरंत चले गए। गोपाल दिन भर टीवी देखता रहता है। इन वाक्यों में तुरंत, दिन भर शब्द क्रियाओं के होने के समय की सूचना दे रहे हैं। अतः ये कालवाचक क्रिया विशेषण है। कुछ अन्य कालवाचक क्रिया विशेषण हैं। कल, परसों, प्रातः, शाम, लगातार, सदा, निरंतर, हमेशा, सदैव, आजकल, नित्य, अभी, जब, बार बार आदि। क्रिया के साथ कब शब्द लगाकर प्रश्न पूछने पर जो उत्तर प्राप्त होता है, वह कालवाचक क्रिया विशेषण होता है।
स्थानवाचक क्रिया विशेषण। क्रिया के होने के स्थान या दिशा का बोध कराने वाले क्रिया विशेषण स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे, वे आमने सामने खड़े हो गए। खेतों में चारों ओर हरियाली फैली थी। इन वाक्यों में आमने सामने और चारों ओर शब्द क्रिया के स्थान संबंधी विशेषता बता रहे हैं। अतः ये स्थानवाचक क्रिया विशेषण हैं। क्रिया के साथ कहाँ शब्द लगाकर प्रश्न पूछने पर प्रश्न के उत्तर में प्राप्त शब्द स्थानवाचक क्रिया विशेषण होते हैं। कुछ अन्य स्थानवाचक क्रिया विशेषण हैं इधर, उधर, आगे, पीछे, बाहर, ऊपर, नीचे, पास, समीप, दूर, अन्यत्र, दाएँ, बाएँ, जहाँ, वहाँ आदि। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। जिन शब्दों से क्रिया की मात्रा या परिमाण का बोध होता है, उन्हें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे, आन्या खूब हँसी, वह थोड़ा चलने लगी है। इन वाक्यों में खूब और थोड़ा शब्द क्रिया कितनी मात्रा में हुई, इसका बोध करा रहे हैं। अतः ये परिमाणवाचक क्रिया विशेषण हैं। सामान्यतः क्रिया के साथ कितना शब्द लगाकर प्रश्न करने पर जो उत्तर मिलता है, वह परिमाणवाचक क्रिया विशेषण होता है। कुछ अन्य परिमाणवाचक क्रिया विशेषण हैं बिल्कुल, जितना, उतना, कम, अधिक, काफी, पर्याप्त, थोड़ा। रीतिवाचक क्रिया विशेषण। रीति का अर्थ है ढंग या विधि। जिन शब्दों से क्रिया के होने की रीति अर्थात विधि का पता चले, उन्हें रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे, हिरन तेज दौड़ते हैं, मेरी बात ध्यानपूर्वक सुनो। इन वाक्यों में तेज, ध्यानपूर्वक शब्दों से क्रिया के होने के ढंग का बोध हो रहा है। अतः ये रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। रीतिवाचक क्रिया विशेषणों से क्रिया के निश्चय, अनिश्चय, स्वीकार, निषेध, कारण आदि का भी ज्ञान होता है। अन्य रीतिवाचक क्रिया विशेषण है बेशक, निसंदेह, वस्तुतः, अक्सर, धीरे, प्रायः, सहसा, अकस्मात, एकाएक, धड़ाधड़, शीघ्रतापूर्वक, धीरे से, फटाफट, चुपचाप, ठीक, बिल्कुल, सहसा, अवश्य, अतएव, किस लिए, इसलिए आदि। संबंध बोधक।
कुशल, तालाब के समीप मत जाओ, तालाब के अंदर बहुत कीचड़ है। पेड़ के ऊपर मेरी पतंग अटक गई है, उसी को उतार रहा हूँ। हम डंडे के सहारे पतंग उतार लेंगे, ऐसे मत चढ़ो।
खेलना अच्छी बात है, परंतु सावधानी रखना भी ज़रूरी है। अनिकेत और कुशल ने जो कहा उनमें के समीप, के अंदर, के ऊपर, के सहारे शब्द आए हैं। ये शब्द वाक्य के अन्य पदों का आपस में संबंध जोड़ रहे हैं। ये संबंध बोधक अव्यय हैं। जो अव्यय पद संज्ञा या सर्वनाम के बाद प्रयुक्त होकर उनका संबंध वाक्य के अन्य संज्ञा या सर्वनाम के साथ बताते हैं, उन्हें संबंध बोधक अव्यय कहते हैं। संबंध बोधक अव्ययों का प्रयोग हमेशा परसर्ग या कारकीय विभक्ति का, के, की आदि के साथ ही होता है। अन्यथा ये संज्ञा विशेषण या क्रिया विशेषण बन जाते हैं। ध्यान दीजिए, संबंध बोधक के बिना वाक्य का अर्थ स्पष्ट नहीं होता। क्रिया विशेषण की तरह ही ये भी काल, स्थान या दिशा का बोध कराते हैं। संबंध बोधक के भेद। अर्थ की दृष्टि से संबंध बोधक अव्यय निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। कालवाचक, के पहले, के बाद, के पूर्व, के उपरांत, से पहले आदि। स्थानवाचक, के बाहर, के भीतर, के ऊपर, के नीचे, के बीच आदि। दिशावाचक, के निकट, के पास, के समीप, की ओर, के सामने आदि। संगवाचक, के समेत, के पर्यंत आदि। तुलनावाचक, की अपेक्षा, के मुकाबले, की बनिस्बत आदि। विनिमयवाचक, के स्थान पर, की जगह, के बदले आदि। साधनवाचक, के ज़रिए, के द्वारा, के सहारे आदि। समतावाचक, के अनुसार, के सदृश, के समान, की भांति, के जैसा आदि। विरोधवाचक, के विपरीत, के विरुद्ध, के प्रतिकूल, के खिलाफ आदि। सहचरवाचक, के संग, के साथ, के समेत आदि। संबंध बोधक व क्रिया विशेषण में अंतर। अनेक ऐसे शब्द हैं जो संबंध बोधक तथा क्रिया विशेषण दोनों रूपों में प्रयुक्त किए जाते हैं। किंतु यह ध्यान देना आवश्यक है कि जब इनका प्रयोग संज्ञा या सर्वनाम के साथ किया जाता है, तब ये संबंध बोधक कहलाते हैं और जब क्रिया की विशेषता बताते हैं तो क्रिया विशेषण होते हैं। संबंध बोधक क्रिया विशेषण। कमरे के भीतर बैठो, भीतर चलो, मैं तुम्हारे पीछे चलूँगा, मैं पीछे खड़ा हूँ। आग से दूर रहो, उसका घर दूर है। बिल्ली मेज के नीचे बैठी है, जल्दी नीचे उतरो। समुच्चय बोधक। पारुल और कबीर इधर आओ।
अरे, ये पिल्ला तो घायल है, इसलिए इसे डॉक्टर के पास ले जाना पड़ेगा।
जल्दी चलो, वरना देर हो जाएगी।
इन बच्चों की तरह हमें भी पशु पक्षियों की देखभाल करनी चाहिए। इन बच्चों ने अपनी बातों में और इसलिए वरना शब्द बोले जो दो शब्दों और दो वाक्यों को जोड़ रहे हैं। ये समुच्चय बोधक हैं। जो शब्द वाक्य में प्रयुक्त दो शब्दों, उपवाक्यों या वाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं, उन्हें समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं। समुच्चय बोधक के भेद। पहला, समानाधिकरण समुच्चय बोधक। दूसरा, व्यधिकरण समुच्चय बोधक। समानाधिकरण समुच्चय बोधक। दो समान स्तर वाले पदबंधों, उपवाक्यों और वाक्यों को जोड़ने वाले शब्दों को समानाधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे, पेड़ों को नुकसान मत पहुंचाओ, बल्कि उनका संरक्षण करो। मैं तुम्हें सौ रुपए दे दूँगा, किंतु तुम्हें मेरी बात माननी पड़ेगी। इन वाक्यों में बल्कि तथा किंतु समान स्थिति वाले शब्दों, उपवाक्यों और वाक्यों को परस्पर जोड़ रहे हैं, इसलिए ये समानाधिकरण समुच्चय बोधक हैं। समानाधिकरण समुच्चय बोधक के भी चार भेद होते हैं। संयोजक, इनमें अनेक शब्दों, उपवाक्यों एवं वाक्यों का संयोग या मेल प्रकट किया जाता है, जैसे सीता और गीता जुड़वा बहनें हैं। जल अत्यंत ठंडा एवं मीठा है। विरोधवाचक, दो शब्दों या उपवाक्यों को जोड़ते हुए जो शब्द उनके परस्पर विरोध का बोध कराते हैं, उन्हें विरोधवाचक समानाधिकरण कहते हैं। जैसे, मैं आपको पुस्तक दे सकती हूँ, लेकिन शिखर को नहीं। यश ने आने को कहा था, मगर अब तक आया नहीं। विकल्पक, जो समुच्चय बोधक दो शब्दों, वाक्यांशों या वाक्यों में विकल्प का बोध कराते हैं, वे विकल्पक समानाधिकरण होते हैं। जैसे, पढ़ाई पर ध्यान दो अन्यथा फेल हो जाओगे। पाठ पढ़ रहे हो कि चित्र देख रहे हो। परिणामवाचक, जो समुच्चय बोधक पहले वाक्य का परिणाम दूसरे वाक्य में बताने के लिए प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें परिणामवाचक समानाधिकरण कहते हैं। जैसे, अभिषेक एक मेधावी छात्र है, अतः उसे छात्रवृत्ति मिलेगी। यतिन ने बहुत मेहनत की, फलतः परीक्षा में प्रथम आया। व्यधिकरण समुच्चय बोधक, जो समुच्चय बोधक दो या दो से अधिक आश्रित उपवाक्यों को प्रधान उपवाक्य से जोड़ने का कार्य करते हैं, उन्हें व्यधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे, अध्यापिका जी ने बताया है कि कल विद्यालय बंद रहेगा।
मिलने का स्थान तय कर लो ताकि ढूँढने में परेशानी न हो। कि, ताकि आदि शब्द आश्रित वाक्यों को प्रधान वाक्य से जोड़ते हैं। अतः ये व्यधिकरण समुच्चय बोधक हैं। व्यधिकरण समुच्चय बोधक के भी चार भेद होते हैं। कारणवाचक, जो शब्द दो उपवाक्यों को जोड़कर होने वाले कार्य का कारण स्पष्ट करें, उन्हें कारणवाचक व्यधिकरण कहते हैं। जैसे, उसे जल्दी पहुँचना था इसलिए साइकिल ले गया है। वह दौड़ में पिछड़ गया क्योंकि उसने अभ्यास किया ही नहीं था। उद्देश्यवाचक, जो शब्द उपवाक्यों को जोड़कर उनका उद्देश्य स्पष्ट करने का कार्य करते हैं, उन्हें उद्देश्यवाचक व्यधिकरण कहते हैं। जैसे, नियमित रूप से व्यायाम करो ताकि स्वस्थ रह सको। उसने खाने में ऐसी दवा मिला दी जिससे कि वह बेहोश हो जाए। संकेतवाचक, जिन समुच्चय बोधक शब्दों से वाक्य में संकेत या शर्त प्रकट हो, उन्हें संकेतवाचक व्यधिकरण कहते हैं। ये अव्यय जोड़े या युग्म के रूप में प्रयुक्त होते हैं। जैसे, यदि मैं बाजार गई तो तुम्हारे कपड़े भी ले आऊँगी। जब तक चाँद नहीं दिखेगा, माँ व्रत नहीं खोलेंगी। स्वरूपवाचक, जिन समुच्चय बोधक का प्रयोग पहले प्रयुक्त हुए शब्द या वाक्य का भाव स्पष्ट करने के लिए किया जाता है, वे स्वरूपवाचक व्यधिकरण कहलाते हैं। जैसे, मैं इतना मूर्ख नहीं जो तुम्हारी बातों में आ जाऊँ। सर्वनाम यानी सबका नाम। विस्मयादि बोधक।
वाह, बादल छा गए, लगता है तेज वर्षा होगी।
आहा, देखो वर्षा शुरू भी हो गई। चलो अब खेतों को पानी मिल जाएगा।
अच्छा, अब घर चलते हैं।
होशियार, उधर गड्ढा है, देखकर चलो। यदि वर्षा न हो तो फ़सलें नहीं उगेंगी। वर्षा तो किसानों के लिए वरदान है। किसान और उसकी पत्नी ने वाक्यों के शुरू में वाह, आहा, अच्छा, होशियार शब्दों का प्रयोग किया है। ये शब्द अलग-अलग भाव व्यक्त कर रहे हैं। ये विस्मयादि बोधक अव्यय हैं। जो Avikari Shabd हर्ष, शोक, विस्मय, लज्जा, घृणा आदि मनोभावों को व्यक्त करते हैं, उन्हें विस्मयादि बोधक अव्यय कहते हैं। विभिन्न मनोभावों को प्रकट करने वाले विस्मयादि बोधक इस प्रकार हैं। हर्ष बोधक, वाह वाह वाह, आहा, शाबाश आदि।
आहा, बड़ा स्वादिष्ट खाना है। वाह, तुमने तो कमाल कर दिया। शोक बोधक, ओह, हाय हाय हाय, उफ, आदि। हाय, मैं तो मर गई। उफ, पेट में बहुत दर्द है। विस्मय बोधक, अरे, क्या, ओह, ए, आदि। अरे, तुम यहाँ भी आ गए? क्या तुम यहाँ से नीचे कूद सकते हो? स्वीकृति बोधक हाँ हाँ अवश्य, जी जी हाँ आदि। हाँ हाँ मैं चला जाऊँगा। अच्छा अब घर चलते हैं। घृणा व तिरस्कार बोधक, छी छी, थू थू, छी, हट, चल हट, धिक, धिक्कार आदि। थू थू, इतने बड़े घर की बेटी और ऐसे काम? छी छी, कितनी बदबू आ रही है। चेतावनी बोधक, सावधान, होशियार, खबरदार आदि। सावधान, सम्राट पधार रहे हैं। होशियार, एक खतरनाक आतंकवादी जेल से भाग गया है। आशीर्वाद बोधक, दीर्घायु हो, सौभाग्यवती हो, खुश रहो आदि। दीर्घायु हो, भगवान तुम्हारी उम्र लंबी करें। संबोधन बोधक, अरे, हे, ओ, ए, अजी आदि। अजी सुनिए, क्या आप यह पता जानते हैं? ए लड़के, यहाँ क्या कर रहे हो? विस्मयादि बोधक अव्यय वाक्य के आरंभ में ही आते हैं। वाक्य के अन्य शब्दों से इनका कोई संबंध नहीं होता। इनके बाद विस्मयादि बोधक चिन्ह लगता है। कई बार संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया शब्दों का प्रयोग विस्मयादि बोधक के रूप में होता है, जैसे राम राम, क्या, अच्छा, चल हट, चुप आदि। निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए और समझिए। आपको ही जाना होगा, आपको जाना ही होगा। यहाँ पहले वाक्य का अर्थ है कि आपको जाना होगा और किसी को नहीं। दूसरे वाक्य का अर्थ है कि आपको आवश्यक रूप से जाना होगा। दोनों वाक्यों में केवल ही के स्थान का अंतर है। ही के स्थान परिवर्तन के कारण दोनों वाक्यों का अर्थ ही बदल गया है। इस प्रकार अर्थ में परिवर्तन करने वाले अव्यय निपात कहलाते हैं। स्पष्ट है कि निपात वाक्य के अर्थ को प्रभावित भी करते हैं। वे अव्यय जो किसी शब्द या पद के बाद लगकर उसके अर्थ पर विशेष बल देते हैं, निपात कहलाते हैं। कुछ प्रमुख निपात इस प्रकार हैं। तो मुकुल तो किसी की बात सुनता ही नहीं।
ही, प्रज्ञा ने ही फूल तोड़ा है। तो बात तो सुनो, भी तुम्हें भी मेरे घर आना है, तक कल तक साइकिल ठीक हो जाएगी। भर आज विनय दिन भर खेलता रहा। मात्र केवल माफ कर दो, कहने मात्र से माफी नहीं मिलेगी। हमने सीखा, जिन शब्दों पर लिंग, वचन, कारक का प्रभाव नहीं पड़ता और उनका रूप सदैव एक जैसा रहता है, अविकारी शब्द होते हैं। अविकारी शब्द पांच प्रकार के हैं: क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक और निपात। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। क्रिया विशेषण चार प्रकार के होते हैं: कालवाचक, स्थानवाचक, परिमाणवाचक और रीतिवाचक। संज्ञा या सर्वनाम का वाक्य के अन्य शब्दों से संबंध जोड़ने वाले अव्यय संबंध बोधक कहलाते हैं। दो शब्दों, उपवाक्यों और वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द समुच्चय बोधक अव्यय होते हैं। समुच्चय बोधक के दो भेद होते हैं, समानाधिकरण तथा व्यधिकरण। समानाधिकरण समुच्चय बोधक के चार भेद हैं: संयोजक, विकल्पक, विरोधवाचक और परिणामवाचक। व्यधिकरण समुच्चय बोधक आश्रित उपवाक्यों तथा मुख्य वाक्य को जोड़ते हैं। मनोभावों का बोध कराने वाले शब्द विस्मयादि बोधक अव्यय होते हैं। निपात किसी शब्द के साथ लगकर उसके अर्थ पर बल देते हैं।